तो राद भर मिसाइले बरस्ती रही, राद भर ऐसा मंजर रहा जिसमें कई स्कूल ध्वस्त हो गए, कई ऐसी बिल्डिंग ध्वस्त हो गए, हम बात कर रहे हैं मिडलिस्ट की जो वहाँ पर अश्रांती फैली हुई है और इरान और इसराइल के बीच में कभी भी कोई बड़ युद्ध का रूप लेने जा रहे हैं, कितने ऐसे देश हैं जो कि अब दो खिमों में बढ़ गाए हैं इसी पर बातचित करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी मयंक जोड़ गाए हैं मयंक कहा ये जा रहा है कि अभी तो छोटे-छोटे हमले हो रहे हैं लेकिन अगस्त के सब्सक्राइब यहां दो राथ उस porch थै निशाने पे इस जाने पर इजरायल के पैसर इसकर के बात कहाई चासकर Z coinc SP राथ ही SU जो है और बाद गरें शराएल गयां दे कर्ड़ ते निशाने पी इस पीज़ायले बाली प्सक्ति हां अड़ी आ is यह बहुत कम समय में एक साथ खूप सारे रॉकेट्स और मिजाइल से हमला कर देते हैं इसकी वज़े से क्या होता है जो इसराइल का आरेंड डॉम सिस्टम है जो की रॉकेट्स को पकड़ा गया है उस मिसाइलों को रोका गया जो आरेंड डॉम की आबाद करें उसे लेकिन फिर भी उसे काफे नुकसान हुआ है यह स्ट्राइजी है एक साथ खूप सारे रॉकेट्स फायर कर दी जाएं जिसकी वज़ा से आरेंड डॉम सिस्टम की जो मिजाइल है वो कंफ्यूज हो जाएं और उसको पकड़ ना पाया है इसी की चलते बीती रात भी यह हुआ कि उत्तरी इस्राइल पे एक साथ करीब 300-400 रॉकेट्स फायर कर दी गए उसके चलते आरेंड डॉम की एक मिजाइल थी वो उसका निशापने निशाने से भटक गई और वो इस्राइल के ही उपर ब्लास्ट कर गई तो अब बेसिकली अब हो यह रहा है निलो की इस पूरे मतलब यह जो एक बड़े वार की जिसके आप बात कर रही है कि अमला का वो सकता है इसके पहले की स्ट्राइजी बना ली गई गई और यह किया गया है कि पहले इस्राइल पर हिजबुला टैक करेगा अपने रॉकेट्स के जरिए, मिजाइल के जरिए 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 एक फरस्ट पेज में हिजबुला के लड़ा के लाइक आपने शाने हैं इस्राइल का निचाने है जैसे फूड प्लाइंड से आंस्टोलीश है पुलिस चौक्यां हो गई हम्ड़ा अर्मी के शालेशनी लोग ज़ने की आरें इस्राइल के खट्टी तोर्ने की कोषिशनी द प्राथिक रूप से उसे कमजोर करें, सैनिक रूप से उसे कमजोर करें, उनकी हतियारों को तबाह कर दें और जब इसराइल कमजोर पढ़ने लगे, पतलब जब वो थोड़ा से डिफेंसिव मोड में हो तब फिर एरान जो है वो उसके उपर हमला करेगा फुल पोर्स के साथ तो ये अब तक का प्लान जो है वो समझ में आ रहा है, और सिर्फ यही नहीं कि हिजबुला जिस तरह से पहले हमला करेगा इसराइल को पर उसके बाद इरान के बारी आएगी, लेकिन यहां सिर्फ इन दोनों की बात नहीं हो रही है, हमास एक और उसके अलावा कह रहे हैं क जो फिलिपिन्स है, या फिर लेब्नन है, या फिर सीरिया है, यमन है, यह सब मिलकर कह रहे हैं कि एरान का साथ दे रहे हैं और यह सब इस हमले में शामल होंगे। इसके स्ट्राइजी बनाने में हुटा हुआ है, अमेरिका जो है वो इस्राइल के साथ खड़ा हुआ है, नेटो की फोर्सेज जहें वो इस फरकार से अगर देखें तो अगर हतियारों की बात की जाए, अगर फ्रांस हो चाहे बिटेयन की फोर्सेज हो है, ये इनका समर्थन तो हत्यारों के मुकाबले में तो इस्राइल भारी पढ़ता है लेकिन जब बास होती है फोर्सेस की ग्राउंड फोर्सेस की तो उसमें एरान और जो मुस्लिम इस्लामिक कंट्रीज है वो भारी पढ़ती है अचा अभी जो है हिजबुल्ला की तरफ से और एरान की तरफ से इ तो अब यह कहा जा रहा है कि इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजामिन नेतन याहू, वहां के जो रक्षा मंत्री है, योफ गेलंट, विदेश मंत्री है, कार्ड्स, और इनकी जो मुसाद है, मुसाद और आईडिएफ के जो चीफ है, हलेवी, यह चार-पांस लोग जो हैं, यह भी हिजबुल्ला के निशाने पर है, तो अब यह कहा जा रहा है कि हो सकता है कि फुल स्रेजट वार शुरू हो, इसके पहले यह जो बड़े नेता है, यह बड़े अधिकारी जो है, इनके उपर भी असासिनेशन अटेप्ट हो सकता है, लेकिन यह है जरूर कि देखे, अगर इरान अपनी तरीके से तैयारी कर रहा है, तो इसराइल भी इसमें पीछे नहीं है, इसराइल के किस तरह की तैयारी है वो भी हम आपको बता दे, जो इसराइल की सेना है उन्होंने भी लगातार पीछे कई हफ्तों से लगातार मिसाइल अटेक किये हैं जिसमें कई जो लेबनान की जो कई शहर के कई बिल्डिंग्स हैं वो तबा हुए हैं जो इसराइल से भढ़न जाता है तो उनकी अपनी एक स्रिटिजी है और वो स्रिटिजी क्या है कि पहले से आप उनके बड़े भड़े ठिकानों को टार्गेट करें जिसमें लेबनान की कई ठिकाने है या फिर एरान की कई ऐसे ठिकाने हैं और पीछे हमने देखा मयंग की रक्षा मंत्री हो या फिर खुद नितन्या हो हो या फिर सेना प्रमुक हो वो हर उन ठिकानों पर इसराइल के गए हैं सैनिकों से बाचित की है उन्होंने कहा है कि देखे हम शांती चाते हैं लेकिन जब आकर्मन होगा तो हम उससे पीछे भी ही रहेंगे यानि इसराइल भी अपने तरीके से पूरी तरह से तैयारी कर रहा है और अब वो अपने सारे सेनिकों से कह चुका है कि अगर हमें लड़ना पड़े तो हम लड़ेंगे इसराइल की तरफ से कहा गया है कि अगर हम इस बात के फुक्ता प्रमान मिल जाते हैं कि के विम्हें आपने के एक एक भी भी था यह ऩना करड़ दो दिए उसमें कि एक भारीप पड़ता एंप ऐपने एक इस्न सबस्स्राइब से जिन सब के सबस तरफ से घरे होने के बाद भी जो है इसरेयल इन पर भारी पड़ता है उसकी बड़ी वजा यह है कि उसकी एक तो नीती बहुत अकरामक है और उसके पास हतियार बहुत ही आधुनिक है क्योंकि अमेरिका उसके सपोर्ट में खड़ा हुआ तो अब ऐसी स्थित के भी किक दो समय कि अबलने की जल से शांबूसंय करणा किने सिर्ण झांभी खरी कढ़ें है इसरेयल जो है आप काम करणे का तरीका यह कि दुए थे मिलेटरी लीडर्रों से उनको आपने निशाना बनाई का है इाया सिनวर जो हम धन्र के नही चीफ needed वो चीफ बन्ने के पहले से टार्गेट पर टीज बच्टे इसलिए रहे क्योंकि उनकी लोकेशन मुसाथ पता नहीं लगा पारा था बस यही वज़ा है कि जिसकी वज़ा है कि जिसकी वज़ा है कि पिछले कुछ समय में असासिनेशन अटेम्ट नहीं हुआ तो अब देखें यही जो सिच्वेशन वहां बनती है कि यह जो वार है वार शपर है टीज उरू हो उसके पहले हिस्जुलाह पर हमला करेगा इस्राइल को कम्सोर करने की आदेख प्लानी है चाहे उसकी फूड कंपनिया हो जहाए उसकी उसकी अफूड के ऊंता है उसको खतम किया जहाए इस पेट्रोकेमिकल्स जो कमपनी है उसको खतम किया जाए जाकि अगर वार होता है तो पेट्रोकेमिकल्स की जरुवत है वो कम पढ़ने लगे पावर प्लांट्स को निशाना बनाया जाए ताकि पावर सप्लाई में बाधा हो तो एक प्रकार से जो आप चक्रव्यू कह रही थी वो बिल्कुल उसी तरह से एक चक्रव्यू तयार कर लिया गया है कि कैसे पहले हिजबुल्ला अटैक करके कुछ दिनों में इसराइल की कमर तोड़ने की कोशिश करेगा और उसके बाद जब इन्हें ऐसा लगता है कि अब वक्त आ गया है तो फिर एरान हो सकता है अपने सह बारूत के धेर पर बैठा है कभी भी इस पर विस्पोर्ट हो सकता है और सभी को इसी का इंतजार है कि वो दिन कब आएगा कोशिश यही की जा रहे है कि इस युद्ध को इस टिंशन को यही रोका जाए लेकिन छोटे-छोटे हमलों से यही महीं लगता कि ये किसी बड़े युद्ध में तब्दील ना होगा तो इस पर इंतजार रहेगा इस पर खबरे भी लगातार हम आपको बताते रहेंगे तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे हैं